जठर अग्नि छोटी आंत और बड़ी आंत के बीच में नाभि प्रदेश के आसपास में रहती है। जठराग्नि हमारे द्वारा खाए हुए भोजन को उस रूप में परिवर्तित करती है जिस रूप में शरीर उसको स्वीकार कर पाए। उसके पोषक तत्वों में इस प्रकार परिवर्तन करती है जिस रूप में शरीर उसे धारण कर पाए। भोजन के पाचन की क्रिया में यही सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया है या यही सबसे महत्वपूर्ण अंग है जठर अग्नि। यह अलग-अलग लोगों के शरीर में उनकी प्रकृति, भोजन, दैनिक दिनचर्या और जीवन शैली के ऊपर चार प्रकार से या चार रूपों में अलग-अलग तरीके से पाई जाती है, जो सभी लोगों के जीवन शैली, भोजन और उनकी प्रकृति के ऊपर निर्भर करती है। जठराग्नि चार प्रकार की: विषम अग्नि, तीक्ष्ण अग्नि, मंद अग्नि और सम अग्नि। यह चार प्रकार से अग्नियाँ पाई जाती हैं। अब एक एक करके सबकी विस्तार से चर्चा करते हैं। पहले चर्चा करते हैं विषम अग्नि की। इस अवस्था में भोजन का पाचन कभी बहुत जल्दी हो जाता है और कभी बहुत धीरे होता है। कभी अग्नि बहुत तेज प्रज्वलित हो जाती है और कभी बिल्कुल मंद हो जाती है। किसी किसी समय भोजन का पाचन बहुत अच्छे से, सरलता से और ठीक प्रकार से हो जाता है, जिससे बहुत जल्दी दोबारा भूख भी समय पर लगने लगती है और भोजन में से पोषक तत्व भी पूरी तरह से शरीर को मिलते हैं। तो कभी इस अग्नि की अवस्था पूरी तरह से बदल कर मंद हो जाती है। अर्थ यह कोई निर्धारित नहीं है, यह कभी तेज़ हो जाती है, कभी धीरे हो जाती है, कभी भोजन का पाचन ठीक से करती है और कभी भोजन का पाचन नहीं करती। असंतुलित रूप से यह रहती है, स्थिर नहीं रहती। इस प्रकार की अग्नि अवस्था में होने पर शरीर के अंदर कुछ लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे पेट में दर्द, पेट से आवाज़ आना, भोजन पाचन ना होना, दस्त, कब्ज़, कभी भूख बहुत तेज़ लगना, कभी भूख ना लगना, पेट में भारीपन, वायु विकार, बिना पचा भोजन मल के द्वारा शरीर से बाहर निकल जाना। इस प्रकार के कुछ लक्षण शरीर में दिखाई देते हैं। यह अवस्था शरीर में वात के बढ़ जाने के कारण से उत्पन्न होती है।
अब चर्चा करते हैं तीक्ष्ण अग्नि की। तीक्ष्ण का अर्थ तेज, तीव्र। इस अवस्था में अग्नि होने पर भोजन का पाचन बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी हो जाता है। जो भी आप खाएं वह भोजन ठीक प्रकार से और जल्दी पच जाता है। ऐसी अग्नि होने पर शरीर में कुछ लक्षण दिखाई देते हैं। भूख प्यास बहुत अधिक लगना, गर्मी ज़्यादा लगना, त्वचा में या शरीर के अंदर जलन होना, एसिडिटी होना, ऐसी लक्षण दिखाई देते हैं। यह पित्त के बढ़ जाने पर उत्पन्न होता है या अग्नि की यह अवस्था तीक्ष्ण अवस्था पित्त के बढ़ जाने पर होती है। अब तीसरे अवस्था की चर्चा करते हैं, वह है मंद अग्नि। इस अवस्था में अग्नि बहुत ही मंद हो जाती है, जिसके कारण शरीर में भोजन का पाचन ठीक प्रकार से नहीं हो पाता या बहुत समय में बहुत देर के बाद किसी भोजन का पाचन होता है। ऐसी अवस्था होने पर शरीर में कुछ लक्षण दिखाई देते हैं। भोजन का पाचन ठीक से नहीं होना, शरीर में कमजोरी, उल्टी या उल्टी होने के बत्ते, वॉमिटिंग सेंसेशन, पेट में भारीपन, सांसों में समस्या होना, सांस लेने और छोड़ने में किसी प्रकार की कोई बाधा या तकलीफ उत्पन्न होना। यह अवस्था कफ के बढ़ जाने पर शरीर में उत्पन्न होती है। जठराग्नि की चौथी अवस्था है सम अग्नि। यह प्रकार की अग्नि सबसे श्रेष्ठ और आदर्श रूप अग्नि का माना गया है, क्योंकि इसमें भोजन का पाचन ठीक समय पर ठीक समय पर भूख लगने पर यदि आपने शरीर के अनुकूल भोजन किया है तो वह पूरी तरह से पचता है। उसमें से ठीक प्रकार से सप्त धातुओं का और मलों का निर्माण होता है, जिसे Ayurveda में बहुत ही आदर्श और उच्च स्थान दिया गया है सम अग्नि को। यह अग्नि वात, पित्त और कफ के संतुलित होने पर शरीर के अंदर उत्पन्न होती है। तो यह चार अग्नियों के संदर्भ में हमने चर्चा की। आदर्श रूप जो है वह है सम अग्नि। अब अगली वीडियो में हम चर्चा करेंगे विषम अग्नि, तीक्ष्ण अग्नि और मंद अग्नि अवस्था होने पर क्या-क्या गतिविधियां करें, जीवन शैली में क्या परिवर्तन करें या अपना भोजन किस प्रकार से रखें जिससे शरीर में भोजन का पाचन ठीक से हो और कोई हानि भी ना हो।